नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज किस्सा यूपी का में बात पसमांदा मुसलमानों की। यूपी के पसमांदा मुस्लिमों को जोड़ने के लिए BJP ने Lucknow में pamanda buddhijivi sammelan का आयोजन किया था। सम्मेलन में यूपी के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक चीफ गेस्ट थे। यूपी सरकार के एकमात्र मुसलमान मंत्री दानिश आजाद अंसारी भी इसमें शामिल हुए। पर सवाल यह है कि आखिर क्यों BJP पसमांदा मुसलमानों को लेकर इन दिनों चिंतित है। BJP पर अक्सर ये आरोप लगता रहा है कि वो चुनाव में मुस्लिमों को टिकट नहीं दे रही है, मुस्लिम के हित में कोई कार्य नहीं करती है। तो क्या BJP अब इस नैरेटिव को बदलने की कोशिश में दिख रही है? क्या है BJP का पसमांदा मुसलमानों को लेकर कदम? आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आखिर क्यों BJP पसमांदा मुसलमानों को रिझाने की कोशिश कर रही है?
देखिए, जब सत्ता ज़्यादा समय तक हो जाते हैं, अब आपके हाथों में हो, तो कभी-कभी धीरे-धीरे कंफ्यूजन शुरू हो जाता है।
जी।
Bharatiya Janata Party को ऐसा लग रहा है कि अब धीरे-धीरे उसके अंदर कंफ्यूजन हावी होता जा रहा है। जिस तरीके से अटल बिहारी वाजपेयी एक सॉफ्ट लीडर माने जाते थे हिंदुत्व के मामले में, और इसीलिए जब गठबंधन की सरकार बनी एनडीए की, उस समय उससे पहले Bharatiya Janata Party को इतने दूर तक पहुंचाने में, सत्ता तक पहुंचाने में सबसे अहम भूमिका अगर माना जाए तो लालकृष्ण आडवाणी का था। राम मंदिर के लिए आंदोलन, रथ यात्रा, ये भारत में एक क्रांति की तरह थी कि कोई ऐसी पार्टी है जो हिंदुओं की बात करती है, उसके विचारधारा जो है वो पूरी तरह से हार्डकोर हिंदुत्व वाली है। इससे पहले अगर हम सॉफ्ट हिंदुत्व पर ही चलें तो फिर कांग्रेस और Bharatiya Janata Party में क्या अंतर रह जाएगा? दोनों एक ही तरह की है। अगर राहुल गांधी भी मंदिरों में जाते हैं, जनेऊ दिखाते हैं, और उनके ऊपर जब बार-बार ये बात का आरोप लगा कि अब वो सेकुलर नहीं सॉफ्ट हिंदुत्व की तरफ बढ़ रहे हैं, तो फिर धीरे-धीरे वो बैकफुट पर आए, क्योंकि कांग्रेस की राजनीति ही वैसी रही है कि मुसलमानों के तुष्टिकरण वो करती रही है। लेकिन Bharatiya Janata Party के साथ जो लोग जुड़े हुए हैं, जो उनके कैडर हैं, उनकी विचारधारा क्या है, लोग क्या सोचते हैं? अगर जैसा कि उनके Bharatiya Janata Party के ऊपर आरोप लगाया जाता है कि वो हिंदुओं के विरोधी है। अगर हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें तो मोदी को 2014 में Bharatiya Janata Party ने प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया। उस समय कांग्रेस की सबसे बड़ी गलती यही थी कि उसने मोदी को विलेन बना दिया या कोशिश किया विलेन बनाने की, और गुजरात दंगे की बात कर करके नरेंद्र मोदी को उस समय बार बार ये कहा जाता था कि दंगे के लिए यही जिम्मेदार हैं, ये हत्यारा हैं, खूनी हैं। इस बात का जिक्र पिछले दिनों अमित शाह ने भी किया था कि जिस तरीके से परसेप्शन क्रिएट करवाया जा रहा था, किया जा रहा था, हालांकि उससे Bharatiya Janata Party को कुछ फायदा ही हुआ, ये खुद अमित शाह कह चुके हैं। इसका मतलब है कि उस समय जो कांग्रेस और पूरा विपक्ष मोदी को एंटी मुस्लिम साबित करने में लगा, उसके कारण वो हिंदुओं के लिए योद्धा बन गए। अब Bharatiya Janata Party इतने दिनों से जो राजनीति कर रही है, या फिर जो उत्तर प्रदेश की राजनीति हुई जब सपा और बसपा का गठबंधन संभावित था, यानी कि लगने लगा कि Bharatiya Janata Party के खिलाफ सपा और बसपा दोनों गठबंधन कर सकती है पार्टियां, तो उस समय एक ऐसे सीएम का घोषणा किया गया जो कि पूरी तरह से हिंदुत्व दिखें, हिंदू दिखें, भगवाधारी पार्टी के भगवा नेता यानी कि योगी आदित्यनाथ को सीएम बनाया गया। इसका मतलब है कि डेवलपमेंट और काम ये 50% अगर सपोर्ट करता है तो दूसरा 50% सपोर्ट जो होता है वो विचारधारा के स्तर पर होता है, क्योंकि किसी पार्टी का कैडर उसकी विचारधारा से जुड़ा हुआ है।
बिल्कुल,
लेकिन अब धीरे-धीरे ऐसा लग रहा है कि संघ और Bharatiya Janata Party भ्रम में चली गई है, भ्रमित होती जा रही है कि उनका जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काम है वही सिर्फ बोल रहा है, काम के अलावा विचारधारा की कोई जगह नहीं है। ये कंफ्यूजन क्रिएट किया जा रहा है और Bharatiya Janata Party अगर इस कंफ्यूजन में रही तो पासमानदा को लाने के चक्कर में भाजपा अपने बहुत सारे बेस वोटर जो हैं उसको खो देगी, ऐसा दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि पासमानदा भी तो मुसलमान ही हैं।
बिल्कुल।
अगर पासमानदा जो माना जाता है कि पिछड़ा वर्ग और दलित जातियां जो है मुसलमानों के भीतर, वो पासमानदा में आते हैं। 1998 में अली अनवर अंसारी ने Pasmanda Mahaz सभा जो गठन किया था, उसके बाद पसमानदा मुसलमान की बात होने लगी। जिससे पहले सच्चर कमेटी, रंगनाथन कमेटी, ये कमेटी आ चुकी थी। सच्चर कमेटी में ही ये बात कही गई कि ये जो मुस्लिम हैं वो सिर्फ और सिर्फ सवर नहीं हैं, ऊंची जातियों वाले नहीं हैं, इसमें भी जातीयता है और तीन कैटेगरी उनका बनाया गया। उसमें से दो कैटेगरी जो था, अजलाफ और अरजाल, ये दोनों जो हैं वो दलित और पिछड़े हुए मुसलमान थे, जिनको दोनों को मिला के पसमानदा बताया गया। उसके अलावा जो अशराफ हैं, यानी कि जिस तरह से हिंदुओं में सवर्ण जातियां होती है उसी तरह से अशराफ हैं, इसमें शेख, सैयद, पठान, खान, मुगल ये जो आते हैं। तो इन लोगों को अब सोचना चाहिए कि अगर उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव में 95% मुसलमानों ने समाजवादी पार्टी को वोट इसलिए दिया क्योंकि समाजवादी पार्टी Bharatiya Janata Party को हराने वाली पार्टी थी, यानी कि चुनौती दोनों के बीच थी, टक्कर दोनों के बीच थे। उन्हें लगा कि सपा ही भाजपा को टक्कर दे सकती है, इसलिए 95% उन लोगों ने सपोर्ट किया। अब बात यह है कि जिस तरीके के आंकड़े बताए जा रहे हैं कि मुसलमानों में अगर देखा जाए तो 19% से भी कम, ये पहले के जनगणना के आधार पर है, 1871, 1901 के जनगणना के आधार पर कि 19% से 20% के बीच सवर्ण मुसलमान हैं, अशराफ हैं, और उसके बाद 80% के करीब पसमांदा मुसलमान हैं। तो क्या पसमांदा मुसलमानों ने कभी भी Bharatiya Janata Party के लिए काम किया, या फिर जितने दंगे फसाद हुए, जितना हंगामा खड़ा किया गया, ये जो नुपुर शर्मा विवाद के कारण टिप्पणी के बाद जयपुर में जो हत्या हुई कन्हैया लाल की, उसमें जो व्यक्ति पकड़ा गया वो क्या सवर्ण मुसलमान था? पसमांदा मुसलमानों को इतना सॉफ्ट समझने की भूल Bharatiya Janata Party कैसे कर सकती है? इसके पीछे अगर देखा जाए तो राजनीति है, सियासत है कि हमारा वोट बैंक बढ़ जाएगा। लेकिन दूसरा इससे सबसे बड़ा नुकसान तो यही है कि अगर मुसलमानों के इतने बड़े वर्ग को आप अपने साथ लाना चाहते हैं तो आपको मुसलमानों पे सॉफ्ट होना पड़ेगा।
जी, लेकिन क्या आपको लगता है कि ये पॉसिबल है?
ऐसा लगता तो नहीं है, जो इनकी स्ट्रेटजी है उसके बावजूद भी ऐसा नहीं लगता है कि पसमांदा मुसलमान Bharatiya Janata Party के साथ जुड़ पाएंगे।
लेकिन BJP किस स्ट्रेटजी के तहत ये कार्यक्रम करवा रही है? Pasmanda buddhijivi sammelan का आयोजन किया गया और याद करें पिछले कुछ महीनों के पहले के एक बयान को तो पीएम मोदी ने भी पसमांदा मुसलमानों को लेकर एक बड़ा बयान दिया था। तो BJP की पसमांदा मुसलमानों को रिझाने के पीछे की स्ट्रेटजी क्या हो सकती है?
देखिए, स्ट्रेटजी तो वही है, इन लोगों ने भूल कर दी है कि जैसे हिंदू हैं, हिंदुओं में जातियां हैं, जातीय नेता हैं और जातीय आधार पर राजनीति हो रही है। अगर उत्तर प्रदेश में बात करें तो दलितों की राजनीति मायावती कर रही हैं, यादवों की राजनीति कर रहे हैं अखिलेश यादव। तो उसी तरह से नॉर्थ इंडिया में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, हर जगह पर जिन जहां जहां क्षेत्रीय पार्टियां हैं वो या तो ओबीसी की है या दलित जातियों की है। ये पार्टियां अपने जाति के नेताओं के आधार पर लोगों से संपर्क करती है और वो जाति उसको सपोर्ट करती है। कुछ इसी तरीके का लग रहा है इन लोगों के दिमाग में कि मुसलमानों में भी ये तरीके अपनाए जा सकते हैं और मुसलमानों का वो वर्ग, क्योंकि जितनी पार्टियां हैं, जितने बड़े लीडर हैं, ज़्यादातर सवर्ण मुसलमानों के हैं, यानी कि अशराफ हैं।
जी।
और जो नीचे के जातियां, दलित और ओबीसी जातियां हैं जिसको पसमांदा कहते हैं, इनके कोई बड़े लीडर नहीं हैं। इनके साथ समस्याएं हैं, लेकिन समस्याएं होने के बावजूद भी कट्टरता इनके अंदर भी ज़्यादा है।
बिल्कुल।
ये जो Lucknow में कॉन्फ्रेंस किया गया, इसमें क्या था?
हम्म।
पसमांदा बुद्धिजीवी मुसलमान।
जी।
बुद्धिजीवी मुसलमान तो कुछ Bharatiya Janata Party के साथ जुड़ सकते हैं, वो लोग ये मान सकते हैं कि चलो विकास के नाम पर जो भाजपा अगर अच्छा काम कर रही है तो हम उसके साथ जुड़े, क्योंकि उससे मुसलमानों को भी फायदा हो रहा है।
हम्म।
लेकिन ये बुद्धिजीवी मुसलमान कितने परसेंट हैं? ये कहा जाना कि 80% पसमांदा मुसलमान हैं, लेकिन ये आंकड़ा कौन बताएगा कि 80% पसमांदा मुसलमानों में बुद्धिजीवी मुसलमान कितने हैं?
जी।
वो तो 0.05% होंगे। हजार की संख्या में पूरे उत्तर प्रदेश में दिखाई पड़ेगा जो इनकी रैली में शामिल हुए थे। वो अपने घर वालों को भी वोट देने के लिए Bharatiya Janata Party को नहीं कह सकते, उनके घर वाले भी उनके खिलाफ चले जाएंगे, क्योंकि वो पर्सनल इंटरेस्ट हो सकता है, उनको लग सकता है कि राजनीति में दूसरी जगह कोई जगह नहीं है, कोई स्थान नहीं मिल रहा है, विकल्प नहीं मिल रहा है, तो वो Bharatiya Janata Party के साथ आ जाए।
जी।
लेकिन क्या Bharatiya Janata Party अगर पसमांदा मुसलमानों को अपने साथ रखती है, जैसा कि बार बार कहा जाता है कि Bharatiya Janata Party मुसलमानों को टिकट नहीं देती है, मुस्लिम नेता ज़्यादा नहीं है उनके अंदर, भाजपा में बहुत कम ही मुस्लिम नेता हैं, तो ऐसे में अगर मुस्लिम नेता ज़्यादा हो जाएंगे तो क्या Bharatiya Janata Party उस आक्रामकता के साथ मुसलमानों के उस कट्टरता का विरोध कर पाएगी?
जी। बिल्कुल।
क्या Bharatiya Janata Party के नेताओं को यह समझ में नहीं आएगा कि उसके मंच पर बैठे हुए तीन मुस्लिम नेता क्या सोचेंगे, क्या समझेंगे?
जी।
इसलिए हमें बोलने में संयम रखना चाहिए, जैसा कि शुरुआती दौर से हुआ। कांग्रेस की सरकार बनी 1947 के बाद जो मुसलमानों के साथ जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रुख अपनाया गया, उसमें अबुल कलाम आज़ाद, इनका बड़ा योगदान रहा था। मुस्लिम लीडर कांग्रेस के अंदर थे और जो कांग्रेस के दूसरे नेता थे, इन लोगों को लग रहा था कि अगर हम मुसलमानों को कहते हैं कि वो पाकिस्तान चले जाएं आसानी से, क्योंकि उन्हें पाकिस्तान ही चाहिए था, इसलिए वो पाकिस्तान के समर्थन में पूरे हिंदुस्तान में, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान तक में जो बॉर्डर स्टेट था उसकी बात तो छोड़ दे, अंदर के स्टेट में भी जहां से संभव नहीं था कि पाकिस्तान के लिए वहां जगह जमीन मिल जाएगी, उन्हें वहां से पलायन ही करना पड़ेगा, फिर भी उन लोगों ने पाकिस्तान की मांग के नारे लगाए थे, हिंसा की थी, हंगामा किया था पाकिस्तान बनाने के लिए।
जी।
क्या उन लोगों को कांग्रेस कह सकती थी कि आप अब पाकिस्तान चले जाओ, जबकि ये बात तो उठी थी कि जब पाकिस्तान को धर्म के आधार पर बनाया गया तो फिर धर्म के आधार पर लोगों का भी एक दूसरे देशों में आवागमन क्यों न हो, क्यों न जनसंख्या इधर से उधर जाए, क्यों न जो पाकिस्तान के हिंदू हैं वो हिंदुस्तान आ रहे हैं तो हिंदुस्तान के मुसलमानों को भी एक ही बार पाकिस्तान चला जाना चाहिए। लेकिन कांग्रेस के इतने कांग्रेस में मुस्लिम नेता थे कि कांग्रेस के दूसरे बड़े नेताओं की हिम्मत ही नहीं होती थी, वो आंखों में आंखें डाल के नहीं बात कर सकते थे कि उन लोगों को मुसलमानों के साथ पाकिस्तान चला जाना चाहिए। अब Bharatiya Janata Party की बात करते हैं कि अगर Bharatiya Janata Party के नेता इतनी कठोरता के साथ इसके कट्टरपंथ का, मुस्लिम कट्टरपंथ का, जिहादियों का, इन लोगों के उस एक्टिविटी का, देशद्रोही एक्टिविटी जो होता है भारत के अंदर जो कई पाकिस्तान बने हुए हैं, उन लोगों का विरोध कर पाते हैं भाजपा के नेता, तो इसलिए कि उनके मंच पर इक्का दुक्का मुसलमान कभी दिख जाता है।
बिल्कुल।
लेकिन अगर वो मुस्लिम नेताओं से घिरे हुए होंगे, चाहे वो पासमानदा ही क्यों हो, पासमानदा क्या अल्लाह को नहीं मानते, पासमानदा क्या कुरान की बात नहीं करेंगे, क्या पासमानदा मुसलमान हिजाब के मुद्दे पर ओवैसी के साथ खड़ा नहीं रहा?
बिल्कुल। जी।
ये सारे लोग रहे तो उन मुसलमानों के सामने आप हिजाब के खिलाफ कैसे बात करेंगे?
बिल्कुल नहीं कर पाएंगे।
तो फिर मतलब ये साफ है कि Bharatiya Janata Party और आरएसएस, जिसमें अभी डॉक्टर मोहन भागवत मुल्ला मौलानाओं से मिलते जुलते चल रहे हैं, उनको भी अब ग्लोबल सिटीजन बनने का बहुत सवार हो गया है, लगने लगा है कि अब विदेशों में आरएसएस को देखा जाए कि नहीं, ये कोई सांस्कृतिक संगठन नहीं है, ये मानवाधिकार के लिए मानवीयता के मूल्यों वाले संगठन है। और ये अब शायद नोबेल पुरस्कार लेने के चक्कर में होंगे। तो ऐसे लोग जो हैं अभी मुल्ला मौलवियों के साथ घूम फिर रहे हैं और वही कहीं ना कहीं स्ट्रेटजी Bharatiya Janata Party की तरफ बन रही है। लेकिन ये कहा जाता है कि जो कंफ्यूजन, संशय की स्थिति है, वो खतरनाक हो सकता है, जिस तरीके से वाजपेयी जी के समय में हुआ था। इंडिया शाइनिंग, इंडिया शाइनिंग करते रह गई Bharatiya Janata Party. बहुत बड़े विकासवादी पुरुष थे, बहुत सॉफ्ट नेचर के आदमी थे वाजपेयी जी, सबके प्यारे थे, लेकिन उन, उनके प्यारे होने, उनके सॉफ्ट नेचर से Bharatiya Janata Party दोबारा जीत नहीं पाई। और यही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो कठोर नीति है, जो उनका स्ट्रेंथ है, वो स्ट्रेंथ ही कमजोर हो जाएगा तो फिर 2024 की तैयारी क्या ये पसमांदा मुसलमानों के आधार पर आप करेंगे? क्या पसमांदा मुसलमानों के वोट से Bharatiya Janata Party Uttar Pradesh की 80 में से 80 सीटें ले आएगी? ये सोचना चाहिए भाजपा को। और जो भी लोग इस तरीके की रणनीति पर कंफ्यूज कर रहे हैं भाजपा के नेतृत्व और भाजपा के नेताओं कार्यकर्ताओं को, उनको ऐसी नीतियों से तौबा करना चाहिए। अगर नहीं करेंगे तो Bharatiya Janata Party के लिए ये बहुत महंगा साबित हो सकता है।
जी, कहीं बहुत बड़ी भूल ना साबित हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो BJP की नजर पसमांदा मुस्लिमों पर है, जो बेशक मुसलमान है लेकिन अल्पसंख्यकों में उनका दर्जा आर्थिक, सामाजिक और सियासी तौर पर उस तरह नहीं है जितनी उनकी संख्या है। Lucknow में जो Pasmanda buddhijivi sammelan हुआ वो न केवल BJP की कोशिश का ही एक हिस्सा था, बल्कि उसमें मंच पर भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक समेत कई नेता नजर आए। सियासी तौर पर यह BJP को भी मालूम है कि देश और उत्तर प्रदेश की राजनीति करने के लिए वो मुस्लिमों को नजरअंदाज तो नहीं कर सकती। अब BJP पसमांदा मुसलमानों को रिझाने की क्यों कर रही है कोशिश, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। आज के हमारे शो किस्सा यूपी का में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर से एक नए किस्से के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।